हाय फ्रेंड्स, मैं हूं योगेंद्र कुमार जायसवाल और आप देख रहे हैं सक्सेस ट्रैक। आज हम लोग ऑटोमोबाइल के braking system के बारे से बात करेंगे कि कोई भी इंजन्स को यदि रनिंग कंडीशन में रोकने की आवश्यकता होगी तो उस समय हम लोग किसी भी व्हीकल्स या फिर गाड़ी मोटर को हम लोग कैसे उसमें रोक पाते हैं। तो उस गाड़ी को रोकने के लिए हम लोग किसका उपयोग करते हैं? Mechanical braking system, hydraulic braking system, air braking system या फिर वैक्यूम braking system का उपयोग किया जाता है। तो आज हम लोग braking system के बारे से देख रहे हैं। यदि आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा ताकि हमारे वीडियो आप तक प्रॉपर पहुंच सके। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। आज हम लोग ब्रेक सिस्टम के बारे से देख लेते हैं। ब्रेक सिस्टम होता क्या है, वो कैसे काम करता है और उसके कितने टाइप्स के होते हैं, ठीक है, उसके बारे से आज एक एक करके हम लोग बात कर लेते हैं। तो ब्रेक सिस्टम की ज़रूरत क्यों पड़ती है किसी भी इंजन में? तो होता क्या है, जब किसी भी गाड़ी को हम लोग चालू करते हैं और स्टार्ट करके जब आगे बढ़ते हैं तो उस समय क्या होता है, कोई भी व्हीकल्स चलने की वजह से उसमें कौन सी एनर्जी हो जाती है, काइनेटिक एनर्जी डेवलप होता है। किसी भी इंजन में रनिंग कंडीशन में कौन सा काइनेटिक एनर्जी स्टोर होती है। इस काइनेटिक एनर्जी की वजह से उसमें क्या हो जाता है, इंजन में गति उत्पन्न होती है और वो चलते रहता है। तो जब हम लोग उसको रोकते हैं तो क्या हो जाता है, ब्रेक सिस्टम क्या करता है, उस काइनेटिक एनर्जी को फ्रिक्शन के द्वारा हीट एनर्जी में कन्वर्ट करके उसको ऑटोमोबाइल्स या फिर व्हीकल्स को क्या कर देता है, वो रोक देता है। तो वो कैसे काम करेगा, मतलब कि फ्रिक्शन के सिद्धांत पर वो वर्क कर रहा है। क्या होगा, काइनेटिक एनर्जी को हीट एनर्जी में कन्वर्ट करने के लिए हम लोग किसका उपयोग कर रहे हैं, फ्रिक्शन का। तो कोई भी braking system कौन से सिद्धांत पर कार्य करता है, तो फ्रिक्शन के सिद्धांत पर वर्क करता है। फ्रिक्शन के सिद्धांत पर कार्य करता है braking system. Braking system बहुत सारे टाइप्स के हैं, यहाँ पर हम लोग एक एक करके देख लेते हैं। एक होता है mechanical brake system, hydraulic brake system, vacuum brake system और एक होता है एयर braking system के बारे से। तो एक एक करके सारे चीज़ को देखते चलते हैं। फर्स्ट देखते हैं हम लोग mechanical brake system के बारे से।
Mechanical brake system कौन से सिद्धांत पर वर्क करेगा? फ्रिक्शन के सिद्धांत पर कार्य करेगा। ठीक है, इसमें फ्रिक्शन के सिद्धांत पर कार्य करेगा। और यहाँ पर दिखाया गया है braking system के बारे से कुछ देख लो। तो ये जो डायग्राम में आपको दिखाया जा रहा है, डायग्राम में कौन कौन से पार्ट्स, ये जो बाहरी जो आउटर रिसेस है उसको क्या बोला जाता है? व्हील ड्रम बोला जाता है। ठीक है, इस बाहर के आवरण को क्या बोला जाएगा? Wheel drum. उसके अंदर क्या क्या लगे होते हैं, ये कहलाता है ब्रेक शू। ये दोनों एंचर पिन कहलाते हैं, सॉरी रिटर्निंग स्प्रिंग कहलाएंगे। और यहाँ पर जो पॉइंट में लगा हुआ है एक साइड को जिसको हम लोग हिंज्ड करने के लिए उपयोग कर रहे हैं, इसको बोला जाता है एंचर पिन। और यहाँ पर एक कैम लगा रहता है, अभी एक एक करके सारी चीज को देख लेंगे। कैम के साथ जुड़ा हुआ एक मैकेनिकल लिंक होता है, मैकेनिकल लिंक या फिर और क्या बोल सकते हैं उसको, लिंक मैकेनिज्म। ठीक है, तो काम कैसे करता है, तो इसके बारे से एक एक चीज को देख लेते हैं कि वो कौन कौन से मटेरियल से बनाए जाते हैं। यहाँ पर एक है ब्रेक शू। ब्रेक शू का जो स्टॉक है या फिर हम लोग उसको बोल सकते हैं ब्रेक शू का मटेरियल। तो जो ब्रेक शू का मटेरियल होता है जिस पर हम लोग ब्रेक शू के लाइनिंग को लगाते हैं, वहां पर वो किसको बनाया जाता है? कास्ट आयरन या फिर स्टील से उसको बनाया जाता है। ब्रेक शू का जो मटेरियल है वो कास्ट आयरन या स्टील से बनाया जाता है, बट उसमें जो फ्रिक्शन के लिए जो मटेरियल लगाई जाती है, जो फ्रिक्शन लाइनिंग के नाम से जाना जाता है, तो जो फ्रिक्शन लाइनिंग होता है उसे एस्बेस्टस से बनाया जाता है। एस्बेस्टस क्या है? एक फ्रिक्शन मटेरियल है जो कि ब्रेक ड्रम व्हील और ब्रेक शू के बीच में फ्रिक्शन जनरेट करने का काम करता है। फ्रिक्शन जनरेट करने की आवश्यकता क्यों है? क्योंकि काइनेटिक एनर्जी को हीट एनर्जी में कन्वर्ट करना है। तो काइनेटिक एनर्जी को हीट एनर्जी में कन्वर्ट करने के लिए हम लोग फ्रिक्शन के सिद्धांत का पालन करना है, तो फ्रिक्शन का उपयोग किया जाएगा। यहाँ पर दोनों ब्रेक शू को आपस में दो रिटेनिंग स्प्रिंग के द्वारा उसको क्या किया जाता है, जोड़ा जाता है। और जो रिटेनिंग स्प्रिंग होता है वो रहता है क्लोज्ड कॉइल।
क्लोज्ड कॉइल स्प्रिंग का उपयोग किया जाता है, ठीक है। और इसमें कितने नंबर ऑफ स्प्रिंग रहेंगे, तो 2 नंबर ऑफ स्प्रिंग का उपयोग किया जाता है। रिटेनिंग स्प्रिंग का काम क्या होता है कि जब ब्रेक पैडल हम लोग लगाएंगे तो क्या हो जाएगा, वो इस कैम को घुमाएगा। तो जब कैम को घुमाएगा तो क्या करेगा, ये ब्रेक शू को फैलाएगा। फैलाने की वजह से यहाँ पर व्हील ड्रम और ब्रेक शू के बीच में क्या हो जाएगा, फ्रिक्शन जनरेट होगा, आपस में चिपक जाएंगे और फ्रिक्शन जनरेट होगा, जिसकी वजह से वहां पर हीट रिलीज होगा। और हीट को हम लोग क्या करते हैं, एटमॉस्फेयर में रिलीज करके गाड़ी की स्पीड को कंट्रोल कर लिया जाता है। नेक्स्ट देखते हैं एंचर पिन। एंचर पिन का उपयोग हम लोग क्यों करते हैं? दोनों ब्रेक्स को आपस में एक ओर से फिक्स करने के लिए हम लोग किसका उपयोग करते हैं, एंचर पिन का उपयोग किया जाता है। एंचर पिन को जनरली ब्रेक के नीचे साइड में फिक्स किया जाता है। इसका जो ड्रम व्हील रहेगा, इसका जो ड्रम व्हील है वो क्या करेगा, रोटेटिंग पार्ट है, मतलब कि ये क्या होता रहेगा, घूमता रहेगा। ड्रम व्हील क्या करेगा, घूमता रहेगा हमेशा। और ब्रेक शू को हम लोग क्या करते हैं, स्टेशनरी रखते हैं, एक ही जगह पर फिक्स करके रखा जाता है। जब भी हम लोग यहाँ पर ब्रेक पैडल को लगाते हैं, जैसे ही ब्रेक मारते हैं तो क्या करते हैं, मैकेनिकल लिंक के थ्रू जुड़ा हुआ वायर रहता है जो कि कैम को ड्राइव करता है, यहाँ पर कैम को ड्राइव करता है। तो ये मैकेनिकल लिंक के थ्रू जुड़ा हुआ है, इसकी वजह से इसको बोला जाता है मैकेनिकल ब्रेक बोला जाता है। तो जैसे ही आप ब्रेक पैडल पर ब्रेक लगाओगे तो यहाँ पर कैम को क्या करेगा, वो घुमा देगा। घुमाने के बाद ये क्या करता है, इसको थोड़ा सा डिस्प्लेस कर देता है, मतलब कि इस डायरेक्शन में समझो, ऐसे घूम के क्या करेगा, इस ब्रेक शू को फैला देता है। फैलाने के बाद ये ब्रेक शू का जो मटेरियल है वो कहाँ, ड्रम के साथ चिपक जाता है। ड्रम के साथ चिपकने के साथ ये फ्रिक्शन क्रिएट करेगा और फ्रिक्शन की वजह से जो गाड़ी की स्पीड है वो कंट्रोल हो जाती है। नेक्स्ट देखते हैं, कोई भी इंजन में जो Braking System होता है उस Braking System की जो एफिशिएंसी है वो 100% होती है। किसी भी इंजन की जो ब्रेकिंग एफिशिएंसी है वो कितना होता है, 100% होता है। लेकिन सोचो, यदि जब कोई रोड में व्हीकल चल रहे हैं और Braking System का यदि एफिशिएंसी अगर 100% हो तो जैसे ही आप ब्रेक लगाओगे तो क्या कर देगा, इंजन को तुरंत रोक देगा, मतलब जो भी व्हीकल्स है उसको तुरंत रोक देगा। तो क्या हो जाएगा, एक्सीडेंट होने का चांसेस होगा, मतलब कि गाड़ी पलट भी सकती है या स्किड कर सकती है। तो इसीलिए क्या किया जाता है, Braking System में जो थियोरेटिकली होता है वो कितना रहेगा, 100% होता है, लेकिन जो प्रैक्टिकली होता है इसको क्या किया जाता है, इसकी एफिशिएंसी को कम कर दिया जाता है, ताकि जैसे ही हम लोग ब्रेक लगाएं तो इंजन तुरंत ना रुके, वो क्या करे थोड़े से आगे बढ़ के धीरे धीरे उसके काइनेटिक एनर्जी को कम करता जाए। अगर एक ही साथ हम लोग एक ब्रेक अगर 100% की एफिशिएंसी रहेगी तुरंत रोक देगा तो वो तो पलट जाएगा। तो इसीलिए उसको क्या किया जाता है, उसकी एफिशिएंसी को कम कर देते हैं ताकि आसानी से बिना झटके के क्या हो, इंजन रुक जाए। तो इसके लिए हम लोग जो मैकेनिकल ब्रेक की एफिशिएंसी होती है उसको छोड़ दो, पहले जो braking system यहाँ पर यूज किया जाता है वो प्रैक्टिकली कितना रखा जाता है, 50 से 80 90% तक रखा जाता है, 50 to 90% तक रखा जाता है। लेकिन यदि मैकेनिकल ब्रेक एफिशिएंसी की अगर बात की जाए तो मैकेनिकल ब्रेक की एफिशिएंसी कितनी रखी जाती है, 80% के आसपास रखी जाती है। यहाँ पर व्हील ड्रम, जो व्हील ड्रम है वो क्या रहेंगे, रोटेट करेंगे और ब्रेक शू को स्टेशनरी रखा जाता है। ठीक है, तो फ्रेंड्स यदि आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और अच्छा ना लगा तो डिसलाइक कीजिए। यदि इससे रिलेटेड आपको कोई भी चीज़ में अगर डाउट हो तो हमें कमेंट्स कीजिए, उसका जवाब हम लोग ज़रूर देंगे। Thank you so much for watching.